Study IQ IS अब तयारी हुई Affordable Operation Black Thunder Welcome to Study IQ मेरा नाम है अधेश सिंग दोस्तों अमरिटसर में लोकेड़िट स्वर्ण मंदर या गोल्डन टेंपल के बारे में कौन नहीं जानता अगर कभी अमरिटसर जाना ना भी हुआ हो तो भी पिक्चर या टीवी के माध्यम से इसकी छवी तो आपने भी जरूर देखी होगी सरूवर के बीच में सूने का ये गुरुदवारा किसी महल से कम नहीं लगता उस राद भी आधे चान्द की रोश्नी में गोल्डन टेंपल का वो सुनहरा गुमबद और अधिक सुनहरा लग रहा था तालाब में उसकी दमक्ती हुई पर जाई को देखकर मानों लग रहा था कि चान्द जमीन पर उतरने के लिए तयार हो लेकिन उस सुन्दर्था के पीछे कुछ बहुत भयान अच्छिपा हुआ था गोल्डन टेंपल की परिक्रमा कक्ष के चारू और कुछ काँच के टुकणे पहले हुए थे और उजार सी शांती उन काँच के टुकणों से टकरा कर चारू और नाच रही थी हवाएं भी कुछ बंजर सी थी नाही उस रोज उन हवाओं में गुर्बानी की वो मीठी सी धुन सुनाई दे रही थी और नाही उस रोज उटने वाली धूप में वो सौंधी सी खुश्पू थी जो मन को शांत कर देती है इसके उलट बाकाइदा वहां मरने और मारने की बातें हो रही थी हर तरफ बंदूक और सड़े हुए खाने की बद्बू फैली हुई थी एक बार फिर से स्वर्ण मंदिर को अलगावादियों ने अपने कब्जे में ले लिया था और एक बार फिर से मंदिर के चारू और NSD कमांडो हाथों में गन लिये चारू और पहरा दे रहे थे दोस्तों ये कहानी है ऑपरेशन ब्लैक थंडर की दरसल 1984 की तरह ही एक बार फिर से कुछ खालिस्तानी आतंकियों ने गोल्डन टेंपल की अकाल तख्त पर कब्जा कर लिया था और अपने नापाक इरादों के लिए इसे अपना ठिकाना बना डाला था और जिस तरह उस स्थिती से निपटने के लिए इंडियन गवर्नमंट द्वारा ओपरेशन ब्लू स्टार लॉंच किया गया था उसी तरह इस बार प्लैन किया गया ओपरेशन ब्लैक थंडर लेकिन जहां Operation Blue Star रात के अंधेरे में चला गया था वहीं Operation Black Thunder में जो कुछ भी होना था दो पहर की रोशनी में पूरी दुनिया की आँखों के सामने होना था इसके साथ ही जहां Operation Blue Star को एक बार में ही पूरा कर लिया गया था वहीं Operation Black Thunder को दो पार्ट में पूरा किया गया था तो क्या था Operation Black Thunder और इसे क्यूं चला गया था क्या फिर से हजारों लोगों की जान जाने वाली थी क्या इस बार भी वही गलती दोहराई जानी थी या फिर ये Blue Star से कुछ अलग था इसे क्यों दो पार्ट में पूरा किया गया आज की इस चर्चा में हम Operation Black Thunder के पीछे के वो राज जानने की कोशिश करेंगे जो बहुत कम लोगों को पता है तो चलिए शुरू करते हैं असी के दशक की शुरूआत में जब पंजाब में आतंकवादी हिंसा बढ़ने लगी थी तब उसे रोखने के लिए और पंजाब को आतंकवादियों से मुक्त कराने के लिए Operation Blue Star चला गया लेकिन खालिस्तानी movement का यहीं अंत नहीं हुआ स्वर्ण मंदिर पर केंद्र सरकार की इस कारवाई का देश भर में विरोध हुआ सिख समुदाय ने इसकी आलोच ना की कॉंग्रिस में भी फूट पड़ गई इस कारवाई में आम लोगों की मौत के विरोध में कैप्टेन अमरिंदर सिंग समेथ कॉंग्रिस के कई नेताओं ने इस्तीफा दे दिया कई सिख लेखकों ने अपने पुरसकार लोटा दिये सरकारी आंकडों के मुताबिक इस ऑपरेशन में 83 सैनिक शहीद हुए थे और 249 गायल हुए थे वही 493 चरंपंथी या आम नागरिक मारे गए थे और 86 लोग घायल हुए थे 1592 लोगों को गिरफतार किया गया था ओपरेशन ब्लू स्टार में स्वर्ण मंदर को बहुत नुकसान हुआ इसके साथ मेंडिरावाले की मौत के बाद हालात काफी बिगड गए इस ओपरेशन के चार महिने बाद ही 31 अक्टूबर 1984 को गधान मंतरी इंदिरागांधी के दो सिख बॉडिगार्ड्स सत्वन्त सिंग और बेयंत सिंग ने उनकी गोली मार कर हत्या कर दी इंदिरागांधी पर इतनी गोलियां चलाई गई थी कि उनका शरीर क्षत विक्षत हो चुका था इंदिरागांधी की हत्या के बाद दिल्ली समय देश के कई हिस्सों में सिख विरोधी दंगे भड़क उठेते इस घटना के बाद देश में खून की होली खेली गई थी लेकिन सबसे ज्यादा असर दिल्ली में हुआ इन दंगों से कई लोग प्रभावित हुए कई बेघर हुए तो कई परिवानों ने अपने परिजनों को खो दिया इन दंगों में न जाने कितने लोगों की मौत हुई लेकिन सरकारी आंकडों के मताबिक अकेले दिल्ली में ही 2733 सिखों को मौत के घाट उतार दिया गया वहीं देश भर में 3350 सिख मारे गए थे ऐसा आरोप लगा था कि इन सिख विरोधी दंगों को कॉंग्रिस नेताओं ने ही हवा दी थी इसके बाद से कई सिख अलगाववादियों में विरोध और अधिक पन पा पहले ही कई युवा सिखों में ऑपरेशन ब्लू स्टार के खिलाफ रोश व्यापत था और इससे कई चरमपंथी गुट पैदा हुए 1985 में अकालियों का सुरजीत सिंग बरनाला के नित्रित्व वाला गुट सत्ता में आया पर हालात बत्तर ही होते चले गए 23 जून 1985 को एक सिख राष्टरवादी ने एर इंडिया के विवान में विस्फोट किया जिसमें 339 लोगों की मौत हुई दोशी ने इसे भिंडरावाले की मौत का बदला बताया था 1985 में कपूर थला जिले के धिलवां से जलंधर जा रही एक बस में सवार आधा दर्जन हिंदू बस यात्रियों को अलगाववादियों ने मार डाला था इस समय तक विभिन्न घटनाओं में 175 से अधिक लोग उगरवादियों द्वारा मारे जा चुके थे इसी बीच NSG को खोफिया खबर मिली कि एक बार फिर अलगाववादि अमरिच सर को अपना घर बनाने की साजिश कर रही है इस परिस्तिती से निपटने के लिए Operation Blue Star की तर्ज पर Operation Black Thunder चलाया गया लिकिन ये दो पार्ट में जाकर कामियाब हुआ Operation Black Thunder 1 के बाद हालात नहीं सुध्रे जिसके बाद Operation Black Thunder 2 को अंजाम दिया गया और ये Operation Blue Star के मुकाबले ज्यादा कामियाब भी रहा आईए जानते हैं Operation Black Thunder को कैसे कामियाबी मिली Operation Black Thunder Events Part 1 ये बात है साल 1984 के बाद की जब पंजाब में खालिस्तानी आतंक वादी चारू और अपना आतंक पहला रहे थे हर महीने मारे जाने वाले आम लोगों की संख्या बढ़ती जा रही थी और माई में ये बढ़कर 343 हो गई थी ऐसे में Officer कमरपाल सिंग गिल को 1984 के बाद एक बार फिर से पंजाब का DGP बना कर भेजा गया था इसी दौरान हर्याना के माने सर में स्थित National Security Guards यानि NSG के Main Complex में Director General of the Elite Anti-Terrorist Force वेद मारवा अपनी टीम की ट्रेनिंग पर नजर बनाए हुए थे ये लोग पिछले तीन महीने से एक Operation की तैयारी कर रहे थे लेकिन तीन महीने पहले ऐसा हुआ क्या था तो दोस्तों तीन महीने पहले आई थी एक खुफिया खबर खबर थी कि फिर से कुछ खालिस्तानी आतंकवादी Golden Temple को अपना घर बना रही है Temple में एक बार फिर से बंदूंके पहुँच गई थी और अपरेल आते आते खालिस्तानियों के कम से कम 30 ग्रूप Golden Temple में घुश चुके थे Golden Temple के Room No.14 में खालिस्तानियों का ओफिस खोला जा चुका था जहां से ये लोग News Conference और Meeting करते थे इसी Room में आगे की Planning होती थी कई बार तो ये लोग अपनी मौजूदगी दर्ज कराने के लिए हवा में Fire भी करते थे Security Forces के लिए ये सब कुछ जाना पहचाना था इधिहास एक बार फिर से अपने को दोहरा रहा था कुछ ऐसा ही घटना क्रम साल 1984 में भी हुआ था जब भिंटरावाले और उसके कटर पंथी साथियों ने सुर्ण मंदिर को अपना घर बना लिया था इधर जिस वक्त माने सर में NSG अपनी ट्रेनिंग कर रही थी उसी वक्त IB भी अपने काम में लगी हुई थी आपरेशन की तयारी जोरों पर थी NSG से लेकर IB सेल आपरेशन पर नजर बनाए हुए थे IB द्वारा टेंपल के अंदर कुछ AK-47 राइफल्स भीजी गई ये बंदू के जस्बिंदर रोडे तक पहुँचाए गई थी रोडे को उसी महीने मंदिर का जथेदार बनाया गया था आतंकी इस बात से अंजान थे कि रोडे असल में IB का मुखबिर था जस्बिंदर रोडे पर अलगाववादियों को भरोसा था भरोसे की सबसे बड़ी वजह ये थी कि वो जर्नेयल सिंग भिंडरा वाले का भतीजा था रोडे के साथ 15 लोग और भी थे जो आतंकीयों को अंदर ही अंदर खुगला कर रहे थे इन 15 लोगों में वर्तमान NSA अजीत डोभाल भी शामिल थे उना 30 अपरेल 1986 को खालिस्तानी अलगाववादियों ने खालिस्तान नाम के नए देश की घूशना कर दी और 30 अपरेल 1986 को ऑपरेशन ब्लैक थंडर के पहले पार्ट को अंजाम दिया गया उस वक्त लगभग 300 NSG कमांडोज ने BSF के 700 सैनिकों की साथ मिलकर मंदिर पर धावा बोल दिया और लगभग 200 सिख अलगावादियों को गिरफतार किया गया इस पूरे आपरेशन के दोरान एक व्यक्ति की मौत हो गई और दो घायल हो गए कमाल की बात ये थी कि इस दोरान टेंपल के सिर्फ 300 यार्ड के दारे में कर्फियो लगा था बाकी पूरे शहर में सब कुछ नॉमल था किसी तरह की कोई रोक टोक नहीं थी आठ घंटे तक चले इस आपरेशन को पंजाब के ततकालीन मुख्य मंतरी सुर्जीत सिंग बरनाला ने मन्जूरी दी थी आपरेशन को नरम पंथी सिख नेताओं का पूरा समर्थन मिला और कई नेताओं ने आतंक वादियों, अलगाव वादियों और धर्म विरोधी तत्वों को खदेड़ेने के लिए पुलीस की इस कारवाई की प्रशन सा भी की पंजाब को एक बार फिर अलगाव वादियों के खतरनाक मनसूबों से बचा लिया गया था लेकिन इसके बाद भी पंजाब में शांती कायम नहीं हुई अभी भी यहाँ अलगाव वादियों की गतिविधियां बनी हुई थी जिससे निपटने के लिए ऑपरेशन का पार्ट टू लाँच किया गया ये कब और कैसे हुआ आईए जानते हैं पार्ट टू दोस्तों ऑपरेशन ब्लैक थंडर पार्ट वन के खत्म होने के बाद भी पंजाब अलगावादियों की चंगुल से आजाद नहीं हो पाया था ऑपरेशन ब्लैक थंडर पार्ट वन के बाद अलगावादी और अधिक हिंसा पर उतर आये थे दस अगस्त 1986 को पूर्व आर्मी चीफ जेनरल एस वैदे की दो बाइक सवार बदमाशों ने हत्या कर दी वैदे ने ऑपरेशन ब्लू स्टार को लीड किया था इस वारदात की जिम्मेदारी खालिस्तान कमांडो फोर्स नाम के एक संगठन ने ली पहले जूलियस रिबेरो और फिर केपियस गिल के पुलीस प्रमुख बनने के बाद ही पुलीस की गिरते मनुबल में कुछ सुधार हुआ लेकिन इसी के साथ पुलीस की गथित ज्यादतियों का दौर भी शुरू हुआ साल 1988 से सेना, अर्धसैनिक बलों और पुलीस के संयुकत अभियान के तहट अनेक युवाओं की धर पकड़ तेज हो गई हलाकि पुलीस के इतना चौकन्या रहने के बाद भी अलगाववादियों का स्वर्ण मंदिर में आना जाना लगा ही हुआ था नौ मई 1988 को इस घटना करम में बड़ा फेर बतलाया ये तीसरी बार था जब गोल्डन टेंपल अलगाववादियों के कबजे में था इस बार भी भारत सरकार और के पीएस गिल मिलकर खालिस्तानियों का खात्मा करने के लिए तयार थे 1986 का Operation Black Thunder Part 1 छोटा था लेकिन इसका Part 2 बड़ा साबित होने वाला था दुनिया भर के पत्रकार इस घटना करम को रिकॉर्ड करने के लिए बहां पहुंच चुके थे इसलिए सरकार कोई गलत कदम नहीं उठा सकती थी वो 1984 की गलती को फिर से दोहराना नहीं चाहती थी NSG कमांडो को Golden Temple के मेन कैंपस में न जाने की सक्त हिदाय दी गई थी सबको डर था कि कहीं फिर से 1984 की गलती न हो जाए 9 माई को दो पहर करीब एक बजे Temple के अंदर से गोली चलने की आवाज आई गोली सीधा CRPF के DG सरब जीत सिंग विर्क के जबड़े पर आकर लगी विर्क उस वक्त Golden Temple परिसर की एक दीवार थोड़वा रहे थे जिसे अलगावादियों ने बनवाया था इसके बाद कमांडो ऑपरिशन के अलावा सरकार के पास दूसरा कोई चारा नहीं बचा था अमरिट सर में डॉक्टर जब वर्क का इलाज कर रहे थे उस वक्त दूर दिल्ली में ततकालीन ग्रिह मंतरी बूटा सिंग एक मीटिंग कर रहे थे इस मीटिंग में एक ब्लैक थंडर पार टू का ड्राफ्ट तयार हो रहा था इसके बाद ग्यारा और मीटिंग्स हुई जिन में से आठ में तो खुद ततकालीन प्रधान मंतरी राजीव गांधी मौजूद थे आक्शन प्लैन के अनुसार टेंपल के आसपास की 23 जगहों को निशाना लगाने के लिए चुना गया था राजीव गांधी ने ऑपरीशन को मंजूरी तो दे दी थी लेकिन एक शर्त रखी थी शर्त ये थी कि किसी भी हालत में फोर्सेज मुख्य टेंपल एरिया में एंटर नहीं करेंगे जैसे ही ऑपरीशन को मंजूरी मिली वैसे ही NSG के 1000 कमांडो अमरित्सर पहुँच गए अंदर आतंकियों को इस बात का जरा भी एसास नहीं था कि बाहर उनको घेरा जा रहा है वो भारत सरकार के इस आक्शन के लिए बिल्कुल तयार नहीं थे इस असावधानी का हर जाना भरने वालों में सबसे पहला इंसान था पंथिक कमेटी का स्पोक्स परसन जागीर सीन 14 नवंबर को जैसे ही वो पानी पीने के लिए बाहर निकला वैसे ही स्नाइपर का निशाना बन गया DGP गिल इस पूरे ऑपरेशन को कमांड कर रहे थे उन्होंने प्लैन बनाया कि आतंकियों को पहले वो ठकाएंगे इसके लिए एक दोर में गोलियां चलाई जाती और फिर सीस फायर की घोशना कर आत्म समर्पन करने को कहा जाता इस आपरेशन में 15 मई को पहली कामियाबी मिली कुल 146 लोग जिन में 17 ओरतें और बच्चे थे हाथ उठा कर आत्म समर्पन के लिए बाहर आ गए इन में से एक सुरजीत सिंग पेंटा भी था जिस पर दिल्ली में कई कतलों का इल्जाम लगा था जैसे ही ये लोग बाहर आए एक पत्रकार ने डी जी पी गिल से पूछा कि क्या भी ओपरेशन खत्म हो गया गिल कुछ जवाब देते इससे पहले ही सुरजीत सिंग पेंटा ने साइनाइड निगल लिया और वहीं उसकी मौत हो गई पेंटा की मौत पुलीस के लिए बहुत बड़ी हार थी क्योंकि पेंटा से उन्हें उस आतंकी संगठनों की जानकारी मिल सकती थी जो इनकी मदद कर रहे थे और साथ दे रहे थे इसके साथ ही गिल को एक जटका और लगा जब सीज फायर का फायदा उठा कर कई लोग परिक्रमा के कमरों से निकल कर में टेंपल में गुस गए गिल को अब पूरा प्लान फिर से बनाना था टेंपल की खाने पीने की लाइन काट दी गई थी लेकिन गिल को इससे बड़ा डर ये था कि वो लोग टेंपल सहिद खुद को न उड़ा ले गिल के साथियों ने एक सर्जिकल स्ट्राइक की योज न बनाई लेकिन गिल इसके लिए तयार नहीं थे उपर से सक्त ओर्डर थे कि किसी भी हाल में एनेसजी कमांडों को टेंपल के अंदर नहीं गुसना था सर्जिकल स्ट्राइक की खबर बाहर निकलती तो हालात फिर से साल 1984 जैसे हो सकते थे गिल ने 72 घंटों तक आत्मसमरपन की अपील जारी रखी 72 घंटों तक 47 लोग इस टेंपल के अंदर छिपे रहे उन्होंने पानी और खाना ले जाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो इस मकसद में नाकाम्याब रहे गिल ने उन पर पूरे तरीके से प्रेशर बना कर रखा और फिर आया वो दिन जब अलगाव वादियों ने हार मान ले 18 माई को आतंक वादियों ने ठक हार कर सरकार के आगे घुटने टेक दिये और अपने आपको सिरेंडर कर दिया इस उपरेशन में 30 अलगाव वादियों के मारे जाने के बाद लगभग 200 अलगाव वादियों ने खुद को सिरेंडर किया इसमें एक भी सैने की मौत नहीं हुई और इस उपरेशन ब्लैक थंडर का सेकंड पूरा हुआ इस पूरे ऑपरेशन की कमान पंजाब पुलिस के डी जी पी कमरपाल सिंग गिल ने समाली थी जिसके वजह से इस ऑपरेशन को ऑपरेशन गिल भी कहा जाता है इस तरह दो सप्ताहा के बाद आखिरकार 23 मई 1988 को गोल्डन टेंपल में कीरतन की गुंच सुनाई दी और एक बार फिर से अमरिच सर की हवाओं में गुर्बानी के स्वर बहने लगे ओपरेशन ब्लैक थंडर को समझने के बाद आए ये जानते हैं कि ये 1984 में हुए ओपरेशन ब्लू स्टार से किस तरह अलग था दोस्तों जहां ऑपरेशन ब्लू स्टार में जानमाल की भारी हानी होई थी वहीं ऑपरेशन ब्लैक थंडर में केवल तीस अलगावादियों की जान गई थी ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान भारतीय सेना को लगा था कि वो कुछ ही घंटों में अलगाब वादियों से स्वर्ण मंदर को खाली करवा लेगी लेकिन ये तमाम अनुमान गलत साबित हुई असल में स्वर्ण मंदर के पास मौजूद अकाल तक्त में आतंक वादियों ने जबरदस्त मोर्चे बंदे की हुई थी इस दोरान कई तरफ से गोली बारी की जा रही थी जिसकी वजह से सीना के जवान अकाल तक्त के करीब नहीं जा पा रहे थे जिसके बाद आखिर में सीना ने सरकार से टैंकों के इस्तिमाल की इजाज़त मांगी और सरकार ने इस मांग को मनजूर कर लिया उस समय टैंकों ने अकाल तख्त की तरफ करीब 80 गोले दागे थे इस उपरेशन में जर्नेल सिंग भिनरावाले समेथ 493 लोग मारे गए थे इसके अलावा इस उपरेशन के दौरान सीना के 87 जवान शहीद हुए थे नोट करने वाली बात ये है कि उस समय इस उपरेशन की वजह से भारतिय सीना के कुछ सिख जवानों ने भी सरकार के खिलाफ विद्रोह कर दिया था इन सिख जवानों ने तब ततकालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और सीना के वरिष्ट अधिकारियों के खिलाफ प्रधर्शन भी किये थे इस उपरेशन से सरकार ने सबक ले लिया था और गलती न दोहराते हुए उपरेशन ब्लैक थंडर को अंजाम दिया गया था इसके अलावा सरकार ने दोनों ही उपरेशन को खालिस्तान अलगावादियों के खात्मे के लिए ही लॉंच किया था लेकिन आपरेशन ब्लू स्टार के मकाबले आपरेशन ब्लैक थंडर इसमें ज्यादा काम्याब रहा जहां उपरेशन ब्लू स्टार के बाद पंजाब में अलगाववाद और हिंसा की एक नई लहर देखी गई वहीं उपरेशन ब्लैक थंडर ने पंजाब में देरग कालीन शांती स्थापित की यह उपरेशन अभेक्षकृत रक्तहीन था ग्रामीन पंजाब में चार साल पहले उठी जबरदस्त लहर के विपरीद इस बार कोई ज्यादा हल चल नहीं हुई नहीं इस बार सिखों पर किसी अत्याजार की अववाहें थी क्योंकि आपरेशन को वर्ल्ड वाइड लेवल पर कवरिज किया गया था और इसके साथ ही पहले के विपरीद बहुत कम एरिया की घेराबंदी की गई थी इसके अलाबा ब्लैक थंडर और ब्लू स्टार के बीच एक महत्वपून अंतर ये है कि मई 1984 के बाद से आतंकवादी प्रेरणा या अलगाववादी शक्ती को बढ़ावा देने के लिए भिंडरा वाले जैसा कोई व्यक्ती नहीं था उनके पास अंतर तक लड़ने के लिए और प्रेरित करने वाला कोई पावर नहीं था और ये कैसी सरकार का सामना कर रहे थे जिसने ब्लू स्टार के पाठों को आत्मसात करने में चार साल लगा दिये थे इसके साथ ही ऑपरेशन ब्लू स्टार को भारत ये सेना द्वारा रात में किया गया था उस वक्त सीना ने में गेट से ही एंट्री की थी जिसकी वजह से भारी जनहानी का सामना करना पड़ा था टेंपल में मौजूद लोगों ने पैदल सीना पर हमला कर दिया था लेकिन इस बार ऑपरेशन ब्लैक थंडर को दिन के उजाले में करने का निरने लिया गया था इस संदर्म में एक अधिकारी कहते हैं ये सबसे अच्छा था कि दिन के उजाले में हम विरोधियों को साफ साफ देख सकते थे आखिरकार हम उनसे कहीं बेहतर प्रशिक्षित थे आपरेशन ब्लैक थंडर नाकबंदी रणनीती के साथ कहीं अधिक सफल रहा इसे सिख अलगाववादी अंदोलन की कमर तोडने का श्रे दिया गया इस ऑपरेशन की तुरंत बाद भारत सरकार ने राजनेतिक और सैन्य उद्देश्यों के लिए धार्मिक स्थलों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया और पंजाब क्षेत्र में उगुरवाद से लड़ने की अपनी रणनीती के तहट अवैद हत्यारों के कबजे और उपयोग के लिए दंड में वृद्धी की कंक्लूशन दोस्तो सरकार ने खालिस्तान मूवमेंट को रोकने के लिए ऑपरेशन ब्लू स्टार से लेकर ऑपरेशन ब्लैक थंडर तक चलाया इन दोनों ही ऑपरेशन का मकसद खालिस्तान मूवमेंट को खत्म करना और पंजाब को जलने से बचाना था इन operations की वजह से बहुत हद तक खालिस्तान movement दब गया और यहां तक कहा जा सकता है कि भारत से इस movement को उखाड़ा जा चुका है लेकिन एक बार फिर से बहरी शक्तियों जैसे पाकिस्तान, कैनेडा और बिटिन जैसे देशों के एक गुठ द्वारा इसे सपोर्ट किया जा रहा है आज भी इन देशों में इस movement के समर्थकों की तादाद बनी हुई है पाकिस्तान तो इस आंदोलन का बहुत पहले से ही समर्थक माना जाता रहा है पिछले साल 6 जून 2022 को अमरित सर के स्वर्ण मंदिर परिसर में खालिस्तान समर्थक जमा हुए इस दिन इन्होंने Operation Blue Star की 38 मी बरसी मनाई इस कारिक्रम में खालिस्तान के समर्थन में नारे लगाए गए साथ ही जर्नेल सिंग भिनरावाले के पोस्टर भी लहराए गए अमरित पाल सिंग जैसे कुछ खालिस्तानी नेता खालिस्तान आंदोलन को फिर से उठाने की प्लैनिंग कर रही है इसी संदर्ब में पंजाब पुलीस अमरित पाल को लेकर सक्त कदम उठा रही है बता दें कि इनका प्लैन एक बादे कई बड़े नेताओं की हत्या करने का था नेताओं में पंजाब के पूर्वसीयम प्रकाश सिंग बादल उनके बेटे सुखबीर सिंग और बीजेपी के कुछ नेताओं का नाम शामिल है दोस्तों आपको क्या लगता है क्या खालिस्तान मूव्मेंट फिर से उठ सकता है और क्या ये तरीका सही है हाँ या नामे अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर दे